नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं now Noida और मैं कीर्ति। चुनावी समर के बीच फिर से एक बार अखिलेश ने सियासी पारा चढ़ा दिया है। एक ओर जहाँ बटेंगे कटेंगे बयान को लेकर सियासत छिड़ी हुई है, तो वहीं दूसरी ओर अखिलेश ने अब इस नारे को सबसे खराब बताया। साथ ही कांग्रेस को लेकर ऐसी बात बोली है जिसने राहुल प्रियंका को भी हैरान कर दिया, जिसके बारे में आगे बताते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें, हाल ही में अखिलेश ने एक सम्मेलन में शिरकत की, जहाँ akhilesh yadav ने यूपी उपचुनाव में जीत का दावा किया। साथ ही अखिलेश ने मंच से ऐलान किया कि इस बार bjp का सुपड़ा साफ होगा और सपा सारी सीटें यानी कि 9 की 9 सीटें जीतेगी। वहीं इस दौरान जब उसने योगी के बटेंगे कटेंगे बयान को लेकर उनसे सवाल किया तो उन्होंने कहा कि देश के इतिहास में इससे खराब नारा राजनीति के इतिहास में किसी ने नहीं दिया होगा। इनका नारा ये दिखाता है कि ये किस तरफ बढ़ रहे हैं और पीडीए ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, ये नीचे की तरफ। नारा लैब में तैयार हुआ और इस नारे के लिए जो सबसे सुटेबल नेता है उससे ये नारा बुलवाया गया। यानी कि akhilesh yadav ने सीधे तौर पर बोला कि ये एक लैब में यानी कि केंद्र सरकार की लैब में ये नारा तैयार हुआ। इतना ही नहीं, इस दौरान अखिलेश ने ईवीएम को लेकर भी सरकार को घेरा। उन्होंने साफ-साफ खुले शब्दों में कहा कि ईवीएम और बैलेट पेपर को लेकर भी कि बैलेट पेपर से चुनाव क्यों ना हो, मश-, महीने भर का चुनाव क्यों नहीं होता। akhilesh yadav ने कास्ट सेंसेक्स पर भी बात की। उन्होंने कहा कि ये कोई नई चीज नहीं है, हमें आरक्षण जाति के आधार पर मिला है। बिना सामाजिक न्याय के संविधान, न्याय, भाईचारा और आरक्षण नहीं बचा सकते। ये कास्ट सेंसेक्स से ही हो सकता है। इस दौरान akhilesh yadav ने महाराष्ट्र चुनाव पर भी बात की। उन्होंने कहा कि हम 5 सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं, कुछ सीटों पर फ्रेंडली फाइट है, महाराष्ट्र में इंडिया अलायंस जीतेगा। अखिलेश ने कहा कि bjp ही bjp को कमजोर करती है, इसका परिणाम है कि सबसे ज्यादा लूट हो रही है। रिपोर्ट्स की माने तो महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए 20 नवंबर को वोट डाले जाएँगे, 23 नवंबर को वोटों की गिनती होगी। इस बीच akhilesh yadav ने बड़ा बयान दिया। akhilesh yadav इंडिया गठबंधन के तहत महाराष्ट्र में कुछ सीटें सपा के लिए चाहते हैं। हालाँकि अभी तक महाविकास आघाड़ी की ओर से इस पर कोई बयान नहीं आया है। इस बीच akhilesh yadav ने कहा कि अगर हमें गठबंधन में नहीं रखा जाता है तो हम जहाँ मजबूत हैं वहाँ चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि राजनीति में कुर्बानी के लिए कोई जगह नहीं है, जिसने कांग्रेस से लेकर सभी दलों की टेंशन बढ़ा दी है। हालाँकि इस दौरान अखिलेश ने कांग्रेस को लेकर सियासी पिक्चर भी साफ कर दी है उत्तर प्रदेश में। उन्होंने सम्मेलन में यह भी कहा कि यूपी उपचुनाव में हमने कांग्रेस को झटका नहीं दिया, हमने अपनी रणनीति पर निर्णय लिया। सवाल सीट का नहीं, सवाल जीत का है। 9 सीट पर कांग्रेस के समर्थन के साथ हमने उम्मीदवार उतारा। कांग्रेस के बड़े नेता से मेरी बात हुई है। अखिलेश के इस बयान के बाद से कांग्रेसियों ने राहत की सांस ली है। तो वहीं दूसरी ओर bjp की टेंशन भी अखिलेश ने बढ़ा दी है, क्योंकि 13 नवंबर को वोटिंग होनी है और इस बीच इंडिया गठबंधन साथ लड़कर bjp को हराने के लिए जी जान से जुट गया है।
अब आगे क्या होता है ये तो चुनाव परिणाम आने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन जिस तरह से सम्मेलन में अखिलेश ने तमाम उन मुद्दों को कवर किया, तमाम उन बातों को कहा जो इस समय राजनीति में चर्चा का विषय बने हुए हैं, चाहे वो अखिलेश ने कांग्रेस गठबंधन को लेकर बात कही हो, क्योंकि लगातार ये कहा जा रहा था कि कांग्रेस को सीटें नहीं दी गई, कांग्रेस ने बैकफुट लिया क्योंकि महाराष्ट्र में akhilesh yadav सीटें मांग रहे थे और akhilesh yadav की वहां मजबूत पकड़ नहीं है, यूपी में मजबूत पकड़ है, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस को महाराष्ट्र में सीट बंटवारा ना करना पड़े, इसलिए वो बैकफुट पर यूपी में आ गई। तभी से कई तरह की बातें निकलकर सामने आ रही थी कि कांग्रेस साथ है नहीं है। इसको लेकर भी अखिलेश ने तस्वीरें जो हैं वो स्पष्ट कर दी, पिक्चर पूरी ऊपर उपचुनाव की और इंडिया गठबंधन की स्पष्ट कर दी कि कांग्रेस साथ है और कांग्रेस के साथ ही उत्तर प्रदेश का उपचुनाव वो पीडीएफ और मुले के तहत लड़ रहे हैं। साथ ही साथ bjp के उन्होंने बटोगे कटोगे बयान को भी अपने इस सम्मेलन में अपने बयानों में लिया। आपने जैसे कि सुना कि उन्होंने किस तरह से कहा कि ये एक लैब में तैयार हुआ और जो इसके लिए सुटेबल नेता था उससे ये नारा बुलवाया गया। और akhilesh yadav लगातार अपनी जीत का दावा कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की नौ सीटों पर। महाराष्ट्र में भी वो चार पांच सीटें हालांकि चाह रहे हैं। देखने वाली बात होगी कि क्या वो कांग्रेस उनको पांच सीटें देती है या फिर वो खुद के बल पर उन पांच सीटों पर ताल ठोकेंगे कांग्रेस से अलग होकर, ये भी देखना अहम होगा। फिलहाल उत्तर प्रदेश के उपचुनाव तेरह नवंबर से शुरू हो जाएंगे, उसके बाद जनता अपना फैसला जो है वो सुनिश्चित कर लेगी। ये देखना अहम होगा कि उत्तर प्रदेश की नौ सीटों पर उपचुनाव होने वाला है, जिससे लिटमस टेस्ट के तौर पर भी देखा जा रहा है, क्योंकि बहुत अहम है ये सपा और bjp के लिए। तो कौन जीतता है ये तो वक्त ही बताएगा।